रादी गुरुजी, गुरुजी मैं खुस्बु पंजाब से आई हूँ, गुरुजी मेरा ना कुछ डाउट है, जैसे ना हमारे यहां मेरे बड़े ससूर एक्सपायर हो गया है, तो मैंने अपने लड्डू को पाल को मैं अपनी फ्रेंड को घर दी थी, तो कोई दोस्तों नह नहीं, सुतक लगा है तो पढ़ सकते हैं, वो अलग मिसेड़ से हैं पर जितने दिन सुतक हो, तकिने धिन मनमें जाब करो जड़े इसमर को नहीं को भागवत के वागवाद के टाइम का एक माकी ममें ज समेमें इर्या ही क्रणी राधिडू जब शूद ही ROUT avo जब आम थोड़ा है इसका मतलब अभी पका नहीं है, पक जाएगा तो उसका स्वाद बदल जाएगा, मीठा हो जाएगा उसी तरह जब आप किसी की बातों का आप पर कोई प्रभाव ना पड़े किसी के अपमान का, सम्मान का कोई प्रभाव ना पड़े मन केवल भगवान में ही लगा रहे, तब तो स्रेष्ट भक्ती है ये भक्ती है कि किसी ब्यवहार का आप पर कोई प्रभाव ना पड़े ना अपमान का, ना सम्मान का संत ऐसे ही होते हैं, कि आप उन्हें गाली दो या आरती उतारो उनके लिए एक बराबर है जैसे अपना बच्चा तो अच्छा है, दूसरा का बच्चा सबको गलत क्यों देखता, गुरू जी ऐसा को है भाग रहा है, और आप जमान का ठेक कर लिए बैठें कि वहाऊ किfold के ऐसा हमें किसा हमने उस कप्रेश्चाता दा भोजाए तो अपनको माप करते हैं? यदि हमने उस गलती को सुविकार कर लिया और सुधार कर लिया कि अब नहीं करेंगे तो भगवान चमा कर देते हैं तीसरा कोई व्यवधान ना हो, ये स्थिती तक पहुच जाओ, सवानन दो.